नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। इन दिनों राष्ट्रपति draupadi murmu को लेकर के चर्चा जो है वो काफ़ी तेज हो चुकी है, लेकिन ये चर्चा क्यों हो रही है इस बारे में आज जो है हम बात करेंगे और तमाम सहयोगियों से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार राष्ट्रपति draupadi murmu को लेकर के अचानक से ये चर्चा इतनी तेज क्यों हो गई और इस चर्चा को लेकर के अगर किसी पर निशाना साधा जा रहा है तो वो भाजपा ही क्यों है। क्योंकि देखिए, इन दिनों देखा यही जा रहा था कि भाजपा ने जिस तरीके से सपोर्ट किया था draupadi murmu का, उसके बाद माना ये जा रहा था कि जैसे अभी तक के, अ, जितने भी राष्ट्रपति जो है वो भाजपा की तरफ से जैसे ही बने, उन सब ने एक एक कदम यही दिखाया था कि चलिए आपको राष्ट्रपति बना दिया लेकिन आप बिल्कुल चुप्पी साध करके काम करेंगे। लेकिन draupadi murmu का एक अलग ही रूप देखने को मिलता है। draupadi murmu हर मुद्दे में बोलती हैं, हर मुद्दे में सामने मीडिया के सामने आकर के वो अपनी बातें भी रखती है, जनता से मिलती है, साथ में चाहे विपक्ष हो या फिर उनके पक्ष के नेता हो, हर किसी का वो पूरी तरीके से ख्याल रखती नजर आ रही है। इन्हीं ख्याल को लेकर के चर्चा ये शुरू हो गई है कि क्या राष्ट्रपति draupadi murmu जो है वो भाजपा के उस काम को नहीं करती हुई नजर आ रही जिस काम के लिए शायद उन्हें राष्ट्रपति पद दिया गया था। बहरहाल इस मुद्दे की चर्चा की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमारे साथ ऋतिक है। ऋतिक, राष्ट्रपति draupadi murmu को लेकर के जब, अ, राष्ट्रपति चुनाव हुआ था और कहा जा रहा था कि वो रबर स्टैम्प बनेंगी, मूक बधिर रहेंगी, कुछ नहीं कहेंगी वो, और जो उनको कहा जाएगा बस वही करती हुई नजर आएंगी, लेकिन मुर्मू की तरफ से जो हलचल देखी जा रही है, चाहे परिवर्तन को लेकर के बोलना हो, चाहे विकास को लेकर के बोलना हो, चाहे देश में चल रही इस क्लाइमेट चेंज को लेकर के बोलना हो, हर मुद्दे छोटे से लेकर के बड़े स्तर तक के सभी मुद्दे में वो बोल रही है। उनके इस तरीके के कार्य करने को लेकर के आप क्या कहेंगे? क्या वो बाकी सारे राष्ट्रपति को पीछे छोड़ चुकी है?
बिल्कुल पीछे छोड़ चुकी है। सबसे बड़ी बात है कि द्रौपदी राष्ट्रपति अ, जो मुर्मू हैं राष्ट्रपति, वो कम से कम विशुद्ध राजनीति की दास्तान में तो नहीं फंस रही हैं। कम से कम आदिवासी अ, समाज से बिलोंग करती हैं, तो आदिवासी के लिए आवाज़ तो उठा रही हैं। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये उठती है कि नरेंद्र मोदी ने क्यों चुना था, ये आपको पता है। नरेंद्र मोदी चाह रहे थे कि एक महिला कार्ड खेला जाए, क्योंकि यहाँ पर कांग्रेस की पार्टी के उम्मीदवार की बहुत मजबूत थे और कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार जीतता भी, लेकिन नरेंद्र मोदी ने आदिवासी कार्ड खेल दिया कि आदिवासियों के हम लिए आवाज़ उठाएंगे, आदिवासी को आगे रखेंगे। जब आदिवासी को आपने आगे रखा है और वो राष्ट्रपति बनी है, तो वो अपने अ, स्टेज पर सही काम कर रही हैं। और जब आदिवासियों के लिए आवाज़ उठाती हैं, कानून व्यवस्था पर आवाज़ उठाती हैं, जब वो कहती हैं कि आज हम अंबेडकर के कदमों पर चल रहे हैं, जब वो कहती हैं कि हमारा कानून कहाँ है, जब वो कहती हैं कि नरेंद्र मोदी की सरकार ने आदिवासी के लिए क्या कहा है, तो इनको क्यों मिर्ची लगती है? इनको इसलिए मिर्ची लगती है क्योंकि ये वही सुनना चाहते हैं जिसके लिए इन्होंने नियुक्त किया था। लेकिन आज राष्ट्रपति draupadi murmu जो काम कर रही हैं वो बहुत अच्छा काम कर रही हैं, आने वाले समय उनको अच्छा परिणाम भी मिलेगा उसको।
ठीक है, धन्यवाद ऋतिक। देखिए, बेहद ही सराहनीय काम कर रही हैं और उसी सराहनीय काम को लेकर के एक छोटा सा कमेंट हम आसिफ से भी लेना चाहेंगे कि आसिफ, जिस तरीके से हम देख रहे हैं draupadi murmu का जो चाल चलन है वो बिल्कुल भाजपा के अलग दिखाई दे रहा है, यानी कि ये कहा जाता है स्मृति ईरानी भी महिला कार्ड के तौर पर ही भाजपा में शामिल हुई थी और उनके कार्यक्रम को देखा जाता है तो माना जा रहा है कि वो उन महिलाओं को लेकर के बोलती है जो भाजपा को फायदा पहुंचाए, उन महिलाओं की तरफ वो नहीं बोलते। लेकिन draupadi murmu विपक्ष का भी साथ देती हुई नजर आती है, पक्ष का भी साथ देती नजर आती है, आम जनता के पास भी पहुंचती है, मीडिया से भी मुखातिब होती है। तो उनके इस रूप से क्या भाजपा को कहीं कुछ दिक्कत आ सकती है आने वाले समय में, या फिर draupadi murmu को जिस तरह से वो लाना चाहती थी वो उनके लिए सही जा रही है?
नहीं क्रांति, देखिए किसी भी सूरत में मुझे नहीं लग रहा कि draupadi murmu वो भी मोदी सरकार के खिलाफ जा सकते हैं। अगर ऐसा होता तो वो उन्हें उम्मीदवार ही नहीं उतारते। सबको पता है कि आज हालांकि वो संवैधानिक पद पे हैं, उन पे, अ, उनके राजनीति में उनका इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, लेकिन इसके बावजूद, अ, लोग कर भी रहे हैं। इतना ही नहीं, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद किया। तो ये जो आप कह रही है, ये तो मुझे लग रहा है कि वो पैरों तले जमीन खिसक जाएगी अगर, अ, बीजेपी में अगर ऐसा होता है तो कभी भी पॉसिबल ही नहीं है। जहाँ तक की बात है विपक्ष के समर्थनों की, अगर विपक्ष का समर्थन वो करते नजर आती तो मुझे लगता है कि देखिए आज देश में सबसे ज़्यादा महंगाई है, बेरोजगारी है, अर्थव्यवस्था पटरी से खसकी हुई है, अ, 45 सालों में बेरोजगारी सबसे, अ, ऊपर है, मिडिल क्लास की कमर टूटी हुई है। इन सब चीज़ों में मुझे तो नहीं लगता कहीं उन्होंने बयान दिया है।
लेकिन एक एक मुद्दे करके जैसे वो उठा रही है, अभी मैं ये तो कहूंगी नहीं कि वो सारे ही मुद्दे एक साथ उठा रही है, लेकिन पहला स्टेप वो ले चुके हैं। पहला स्टेप मैं विकास के मुद्दे पर ज़रूर बोलूँगी। विकास के मुद्दे पर उन्होंने सवाल खड़ा कर दिया, ये एक पहली सीढ़ी नहीं मान सकते उनकी तरफ से कि वो देश के मुद्दों पर बोल रही है।
नहीं, विकास के लिए नहीं, मैंने उनका एक इंटरव्यू देखा भी है, उसमें भी वो मोदी सरकार की तारीफें करते नजर आ रही हैं। तो मुझे तो नहीं लगता कि किसी भी सूरत में वो उनके खिलाफ जा सकते हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि देश के, अ, अ, नई राष्ट्रपति बनी हैं draupadi murmu जी, आदिवासी से बहुत उम्मीद है। देखिए रामनाथ कोविंद को अगर आप याद करेंगे, वो यूपी से ही आते थे, हम सब ने बहुत स्टोरी उस पर की है, उनसे भी यही उम्मीदें थी कि दलितों के लिए काम करते, लेकिन यूपी में नहीं हो पाया। हाथरस की बच्ची के साथ क्या हुआ, रातों रात बलात्कार हुए, शव को जला दिया गया, लेकिन उनके लिए आवाज़ ही नहीं उठाई। तो कम से कम हम ये तो उम्मीद करेंगे कि draupadi murmu जी कम से कम इस तरह की तस्वीरें ना हो। आज दिल्ली में भी देखिए, कल एक लड़की के ऊपर तेजाब फेंक दिया गया है, उस पर भी बवाल मचा हुआ है। और स्मृति ईरानी का आपने जिक्र किया, बिल्किस, बिल्किस बानो पे उसकी मुंह नहीं टूटती, अंकिता बेचारी पे उस पर उनकी, अ, नहीं निकलती है। तो मुझे नहीं लगता। हाँ, ये ज़रूर है कि उम्मीदें बहुत है, शायद वो उस पर खरी हो जाए draupadi murmu जी।
धन्यवाद आसिफ। देखिए उम्मीदें बहुत हैं, लेकिन उन उम्मीदों को देख करके अभी तक ये चीज़ साफ नहीं हो पा रही है कि आखिरकार उन उम्मीदों को लेकर के कहाँ तक जो है वो सही जा पाएंगी और कहाँ से वो गलत होना शुरू करेंगी। अभी भी हमारे कई और सहयोगी भी हैं मौजूद यहाँ पर, उनसे भी कई सारे सवाल लेंगे, क्योंकि सवाल बहुत है राष्ट्रपति को लेकर के, क्योंकि वो देश की पहली महिला राष्ट्रपति ऐसी है जो एक, आ, ऐसे पद पर बैठी है जहाँ पर ये माना जा रहा था कि जहाँ सब चुप्पी साध के चले जाते हैं वो भी चुप्पी साध के चली जाएंगी, लेकिन उनकी जो ये नई रूपरेखा है वो कहीं ना कहीं एक अलग मुद्दे को उठा रही है। दीपक अब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, दीपक से जो है हम आगे के मुद्दे ज़रूर लेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार जो है जैसे देश में हम देख रहे हैं कि भाजपा के खिलाफ अब कई नेता उतर चुके हैं जो भाजपा के ही हैं, लेकिन उस जगह पर राष्ट्रपति draupadi murmu को देखना वो शायद सोचा भी नहीं जा सकता है। लेकिन राष्ट्रपति draupadi murmu चलिए बगावत नहीं करेंगी, लेकिन क्या वो उन तमाम जड़ों को उठाएंगी, तमाम जड़ों पे से पर्दा उठाएंगी जो भाजपा के तरफ से जो है कहीं ना कहीं अपने बंद कमरे में खेला जाता है और जनता से छुपा दिया जाता है, क्या उन राज पे से वो पर्दा उठा सकती है?
देखिए, राष्ट्रपति मुर्मू वो काम करेंगे जो उन तक मांग पहुंचेगी, जो लोग जितने नेता उन तक बातें पहुंचाने की कोशिश करेंगे। रही बात राष्ट्रपति मुर्मू तक ये सारी बातें जाने की, तो उसके लिए कोर्ट बने हैं, कोर्ट से पहले कार्रवाई होती है और जज हैं जहाँ पर जस्टिस इस सब पर कार्रवाई करेंगे और सुनवाई होगी। देश का कानून इसके अंतर्गत आता है कि नहीं, ये सारी बातें ध्यान में रखी जाएगी, तब जाके कहीं राष्ट्रपति draupadi murmu इन सब मामले पर सुनवाई करेंगे। वैसे देखा जी
दीपक, एक सवाल और है कि जैसे हमने अभी तक के राष्ट्रपति को देखा है, उनमें और राष्ट्रपति draupadi murmu में आपको कितना फर्क नजर आ रहा है कि एक महिला नेता होने के साथ ही आदिवासी समाज की भी है, पिछड़े वर्ग से आई थी तो सभी को लगा था कि कहीं बड़े लोगों के बीच में वो दब के ना रह जाए, क्या कोई बदलाव देखने को मिल रहा है बाकी राष्ट्रपति और draupadi murmu में?
देखिए, राष्ट्रपति किस समय पर कौन बना ये भी देखना गौर करने वाली बात होती है। कोविड काल के बाद राष्ट्रपति पद संभाला है राष्ट्रपति draupadi murmu ने, ऐसे समय पर संभाला है जब काफ़ी सारे युद्ध की आशंकाएं, कई देशों के बीच युद्ध चल रहा है और इस बीच आर्थिक स्थिति काफ़ी काफ़ी ज़्यादा गिरावट को यहाँ पर और देखी जा रही है। तो ये सारी बातें गौर की जाती है। उस, उस मद्देनज़र देखा जाए तो राष्ट्रपति draupadi murmu एक भी दिन शायद ऐसा नहीं जा रहा जिस दिन कोई बड़े ऐलान, बड़ी कार्रवाई या बड़ी कोई मांग पूरी ना कर रही हो। वो लगातार सक्रिय हैं और देश के लिए काम कर रही हैं। अच्छी बात है कि जो उनसे उम्मीदें जताई गई थी वो पूरी उम्मीदों पर खरी उतर रही हैं। कठपुतली कहा जा रहा था, लेकिन अभी तक बीजेपी का या बीजेपी के खिलाफ या बीजेपी पर जी जी वो उनका कहीं ना कहीं जो एक टैग था वो हट चुका है, क्योंकि काम बहुत बेहतरीन, उम्मीद से बेहतरीन यहाँ पर राष्ट्रपति draupadi murmu ने किया है।
डबल स्टाम्प का टैग हट चुका है। ठीक है, एक आखिरी सवाल और सवाल ये है कि क्या लगता है कि कभी अगर भाजपा की नीति पर अगर उनको सवाल उठाना होगा, जैसे कि उन्होंने विकास के मुद्दे पर भी सवाल उठा दिया था, अगर आगे चल के कोई ऐसा जिससे कि भाजपा के खिलाफ बड़ी बगावत की भी आशंका जाहिर हो सकती है, क्या ऐसे मुद्दे पर कभी बोलती हुई नजर आएंगी या उस समय वो चुप्पी साध लेंगी?
देखिए, अगर ऐसा कोई मुद्दा सामने आता है जो कानूनी तौर पर जिस पर उनको कार्रवाई करनी चाहिए तो लाजमी सी बात है वो कार्रवाई करेंगी, वरना उन पर दबाव बनाया जाएगा जनता के द्वारा, क्योंकि अकेले राष्ट्रपति खड़े रहेंगे और क-, सामने करोड़ों जनता, तो शायद वहाँ पर, अ, बहुत मामला आगे निकल जाए। लेकिन बीजेपी क्या कर रही है क्या नहीं, पहले सामने खुलकर आए तब तो यहाँ पर हकीकत पता चले, क्योंकि कई सारी बातें दबी रह जाती, कई सारी बातें सामने नहीं आती, कई बातें झूठी होती हैं, तो वो सारी सच्चाई सबूतों के आधार पर पहुंचेगी तो जोर कार्रवाई होगी।
ठीक है, धन्यवाद दीपक। देखिए, अभी तक ये बात तो बिल्कुल साफ हो चुकी है कि राष्ट्रपति draupadi murmu जो है वो अभी तक का कार्यकाल जो है वो बहुत ही अच्छे से संभाल रही हैं और देखा भी जा रहा है, सा-, जाहिर सी बात है कि जो उनकी बयानबाजी है, जो तस्वीरें हैं वो लगातार सभी के सामने आ रही है। लेकिन draupadi murmu को देख करके अब आप लोग के लिए एक सवाल है कि क्या लगता है कि कभी अगर वो भाजपा के खिलाफ जाना होगा तो वो जा सकते हैं क्या, कभी बगावत कर सकती है या नहीं? कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए spn9news।